नमस्कार दोस्तों, दिल्ली हाइकोड ने मंगलवार को एक सुनवाई के दोरान कहा कि बालिग महिला या लड़की या चुन्ने के लिए सोतंत रहे कि उसे कहा और किसके साथ रहना है। हाइकोड ने ऐसा कहकर सुप्रिम कोड द्वारा तैस सिदान को दोराया है। कोड में एक परिवार की याचका पर सुनवाई चल रही थी, जिसमें परिवार ने अपनी 20 साल की लड़की के 20 सितंबर से कतित तौर पर वुम होने की बात कही थी। बाद में परिवार ने कहा कि लड़की को कोई गलत तरह से बैला कर परिवार से दूर ले गया है। इस मामले में दिल्ली हाइकोड ने उस 20 साल की लड़की का भी बयान सुना लड़की वीडियो कॉन्फरेंस के जरी ये पेस हुई थी लड़की ने कहा कि उसने अपनी मर्जी से घर छोड़ा है लड़की ने अभी बताय कि उसने अपनी मर्जी से साधी कर ली है लड़की का बयान सुनने के बाद कोट ने दिल्ली पुलिस को आदेश दिया कि लड़की को सुरक्षित उसके पती के घर तक छोड़ कर आया जाए पुलिस से अभी का गया कि वो लड़की के परिवार को समझाए कि वे कानून को अपने हाथ में ना ले इतना ही नहीं लाके के बीट अफसर का नंबर भी कपल को देने के लिए का गया जिस पर जरूरत पढ़ने पर फोन किया जा सके कोट में एफैसला जेस्टिस बितिन सांगी और रजनिस वाटनागर की बेंच ने दिया